हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि भय या भयभीति डर को कैसे पार करना जीवन में? तो हम देखें सांसारिक जीवन जो है, भौतिक जीवन जो है, चार लक्षण है। आहार, निद्रा, भयम, मैथुनम। आहार मतलब खाने का, निद्र निद्रा मतलब सोने का, भय मतलब कुछ डिफेंस करने का, कुछ प्रोटेक्ट करने का कोशिश कर रहे, कुछ तो प्रतिक्रिया करने का डिफेंस में, और मैथुनम मतलब प्रजनन करने का। ये चार लक्षण जो है, जो भी चीज़ जीवित है इस दुनिया में, भौतिक संसार में, ये चार चीज़ करते रहते हैं। और ये चार कार्य में सबसे जो प्रमुख है, सबसे जो अधिक मात्रा में होते, यही भय। क्योंकि लोग जो है खाने में भय होते, जैसे आहार अगर करने का लोग भय होते, किसी का व्याधि है, किसी का कुछ डायबिटीज़ है, वो डर जाते, खा खा के भी डर जाते, ये नहीं खाने का, वो नहीं खाने का, उसमें डर है। हम लेकिन चींटियाँ हैं, चिमटी जो है, अगर वो आएंगे भी एक दाने खाने के लिए, वो एक दाने लेते, लेफ़्ट देखेंगे, राइट देखेंगे, आगे देखेंगे, पीछे देखेंगे, वो डरते हैं खाते समय कोई ना आए मुझे मारने के लिए। हाँ, सो फिर वो आहार, निद्रा, सोने का टाइम भी लोग डर जाते हैं। हाँ, कुछ कुछ लोग जो हार्ट अटैक पेशेंट हैं वो डर जाते हैं कि अगर रात को मैं सोएंगे तो फिर सुबह उठेंगे कि नहीं उठे। हाँ, कुछ लोग इतना डरते तो फिर नींद ही नहीं आते। और मैथुन, प्रजनन करने का भी डरते, लोग वरीड करते मैं पार्टनर भाग ना जाए किसी और के साथ, या मेरे साथ ठीक थे, हमेशा मुझे प्रेम करते हैं। तो ये भय जो है ये दुनिया का बहुत प्रभावित है, फियर है। श्रीमद् भागवतम में एक परिभाषा, डेफिनेशन या व्याख्या देते हैं कि भय क्या है। तो श्लोक आते हैं कि ग्यारहवा स्कंद दूसरा अध्याय सैंतीस, थर्टी सेवन श्लोक है, जहां बता रहे कि भयम, भय क्या होता है? भयम द्वितीया अभिनिवेशात स्यात्। भय मतलब अगर हम दूसरे चीज द्वितीया को, आ, को मग्न हो जाते हैं। क्या है दूसरा चीज? ईषत् अपेतस्य, मतलब भगवान को उपेक्षा करते, भगवान को निग्लेक्ट करते, विपर्ययो, वो दूसरा मिस आइडेंटिफाई करते, अस्मृति, और भूल जाते हम कौन है वास्तव में। वास्तव में हम भगवान का दास हैं, लेकिन भूल जाते ईसत अपेतस्य, हम भगवान का विमुख करते और दूसरी चीज़ को हम मग्न हो जाते, तो तुरंत भय आ जाता है। तो कोई भी अगर भगवान को स्वीकार नहीं करते, कोई भी अगर खुद का आइडेंटिटी भूल जाते कि हम आत्मा हैं, हम ये शरीर नहीं है, और द्वितीय अभिनिवेश, दूसरी चीज़ को मग्न हो जाता है, जैसे भौतिक चीज़ को अट्रैक्ट हो जाते हैं, तो तुरंत भय जो है वो प्रकट हो जाता है, फीलिंग।
तो इस भौतिक दुनिया जितना भी हम शरीर के साथ आइडेंटिफाई करते हैं, जितना भी हम आ, ये भौतिक वस्तु के साथ आइडेंटिफाई करते आसक्ति है, होते, तो उतना हमारा भय बढ़ जाता है। सो भय कैसे विमुक्त करना, हम देखेंगे उदाहरण है, छोटे बच्चे जो है कभी कभी खेलते हैं पापा के साथ, तो पापा क्या करते हैं छोटे बच्चे को, उसको उठाकर और हवा में फेंक देंगे, और जैसे हवा में फेंक देंगे बच्चे रोते नहीं हैं। ये क्या भयानक दर, डरे हुए परिस्थिति है ना। लेकिन बच्चे रोते नहीं हैं, बच्चे उल्टा हंसते हैं। क्यों? जैसे उसका पापा हवा में उसको फेंक दिया, वापस उसको पकड़ते हैं। तो बच्चे क्या है, विश्वास है पापा के ऊपर कि पापा मुझे पकड़ेगा, वो विश्वास होने के कारण वो हंसते रहते हैं। तो हमारा जीवन क्या हुआ, हम तो जब भी कुछ भयानक या भय परिस्थिति में आ गया, ईषट अपेतस्य, हम भगवान को भूल जाते हैं। ईषट अपेतस्य विपर्ययो अस्मृति ही, भूल जाते हैं और दूसरे चीज़ सोचते हैं। सो इसलिए जब भी भगवान के ऊपर विश्वास नहीं तो हम भयभीति बन जाते हैं, टेंशन आ जाता है। तो जैसे ये बच्चे भले हवा में फेंक दिया, ऐसा कुछ उसका कुछ सहारा नहीं है, कोई नहीं है, लेकिन वो हंसते रहते, खुश रहते रहे, पता है कैसे ना कैसे मेरा पापा मुझे पकड़ेगा। तो वैसे इस जीवन में भी, इस लाइफ में भी अगर हमको भय, भय को विमुक्त करना, भय से पार करने का, तो हम भगवान का शरण लेना ही पड़ेगा। हाँ? एक सुंदर श्लोक आते हैं भग-, श्रीमद् भागवतम में, पहले स्कंद पहला अध्याय चौथा, अ, श्लोक है, उसमें कहते हैं आपन्ना संस्मृतिं घोरम यन्नाम विवशो गृणन्। आपन्ना संस्मृतिं घोरम, ये घोर संसार में आ गया, हम फंस गया। यन्नाम विवशो गृणन्, कैसे ना कैसे भगवान का नाम लेना ही चाहिए। विवशो, भले हमको सोच के, भले हमको एक्चुअली प्लान करके भी नहीं, कैसे ना कैसे लेना चाहिए। तथा सद्यो विमुच्येत, तुरंत हम एक विमुक्त परिस्थिति में आएगा। यद बिभेति स्वयं भयम, क्योंकि भगवान जो है वो भय को भी भगवान को डरते हैं। हाँ? सब लोग भय या डेथ डर जाते हैं, लेकिन डेथ जो है, मृत्यु जो है, वो भगवान को भी डर जाते हैं। हम्म, यह बिभेति स्वयं भवन। तो इसलिए हम अगर, अ, भय को विमुक्त करना, भय से दूर करना, तो भगवान का शरण ले लो, क्योंकि भय जो है वो भगवान को भी, अ, डरते हैं। हाँ, एक और श्लोक आते हैं दूसरा स्कंद में, पहला अध्याय पांचवा श्लोक है, तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि। तस्मात् भारत सर्वात्मा, सभी लोगों के लिए भगवान ईश्वरो हरि, भगवान जो है, जो ईश्वर है, जो परमात्मा है, श्रोतव्य मतलब सुनो, कीर्तितव्य मतलब गुणगान करो, च स्मर्तव्य मतलब स्मरण करो, च इच्छथा भयम। अगर किसी का इच्छा है अभयम, अभयम को प्राप्ति करना, तो ये तीन चीज़ जो है करना चाहिए। श्रोतव्य, कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्य। मतलब भगवान के बारे में श्रवण करो, भगवान के गुणगान गाओ, कीर्तन करो और स्मर्तव्य, तुरंत अपने आप हम भगवान का स्मरण करते हैं। अगर ये तीन चीज़ हम करेंगे तो ऑटोमेटिकली एक अभय का परिस्थिति प्राप्त होगा। तो इसका और कुछ इलाज नहीं, और कुछ उपाय नहीं। हाँ, कितना भी आप मेंटल एडजस्टमेंट कुछ करेंगे कुछ फ़ायदा नहीं। अगर हम इस संसार से भयभीति को विमुक्त करना, अगर इस संसार का जो डेंजर परिस्थिति विमुक्त करना, तो बस केवल भगवान का शरण लेने का। जैसे हमने देखा उसका परिभाषा या व्याख्या जो है, डेफिनेशन जो है, भय क्या मतलब, भय जो है, फियर जो है, भीति जो है, मतलब हम भगवान को भूल जाते और दूसरे चीज़ में मग्न हो जाते। अरे ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, ये होने क्या होने वाले, ये ऐसा होने वाले, अरे अभी ये प्रॉब्लम आएगा, वो प्रॉब्लम आएगा, ऐसा सोच सोच के डर जाता है। लेकिन याद करना चाहिए, ये जो भी चीज़, जो भी घटना, जो भी परिस्थिति, जो भी चीज़ चल रही है हमारे जीवन में, सब भगवान का वश में, सब भगवान का कंट्रोल में। यूनिवर्सल रिमोट कंट्रोल जो है वो भगवान का हाथ पे ही। तो वो याद करके भगवान का शरण और लेने का, तब हम एक अभय का परिस्थिति मिलेगा। हरे कृष्णा।